पहली बार हम लोगों को मिला कि दीवारों पर कुछ पेंटिंग बनी हुई थी पहला मानों का साक्ष मिलता है अफरीका से लेकिन सब मानों नहीं थे ये सब मानों की क्या होती है पहचार तो लड़की लोगी सबसे सावधान रहेगा सुर आज का टेंड नहीं है सभी सब प्राचीन काल से ही टेंड है सब तो राय सेंजीला में इस्तिते भीम बेटका भीम बेटका में पहली बार हम लोगों को मिला कि दीवारों पर कुछ पेंटिंग बनी हुई थी जिससे ये पता चलता है कि मानों उस समय भी कला के परती बहुत रूची रखता था दीवालों पर हाथी बनी थी अच्छी डिजाई नहीं थी लेकिन पता चलता है कि हाथी थी थमझा के कि नहीं आगा और उसको भाला से कोई मार रहा था तो मानों जो था पहली बार जो पेंटिंग किया था वो कहां से किया, भीम बेट, हाला कि पहला मानो का साक्ष मिलता है अफरीका से, लेकिन सब मानो नहीं थे, ये सब मानो की क्या होती है, पहचान, सब मानो की क्या रही, पहचान, और उस समय से human tendency रह गए, मानो जो ता सिकार पे जाता था, उस painting से भी ये समझ में आया, कि मानो ह अब जादे होता है और कहीं जाएंगी तो जादे इडर की चीज़ों पर द्हान नहीं देंगा, लड़का कहीं जाएगा तो सब देख लेगा, रही सुच्छाएन रही दुकान बं था, हम्रा देख रहा था, रही आज द्यान रही आखेगा, अरे बाप्रयोकरा से कर्जा जादे लिए इनस निकल जो रही बाप रहा था, उसका सुरुए से सिकार वाला ध्यान रहता है, तो लड़की लोगी सबसे सावधान रहिएगा, आज का टेंड नहीं है सभी सब, प्राचीन काल से ही टेंड है सभी सब, पूरुज में भी देखिया का यह चीज होता है, मेंसा, घड़की लोग तूरते लड़ जाती है, यह बाद में देख तो यह पढ़ने वाली है का, देखिये का लड़कों में कभी बहुत छोटा-छोटा चीज के लिए लड़ाई जागडा नहीं होता है, और लड़का में लड़ाई होगा बड़े चीज के लिए, अई एक अधिला के भीम बेटका में आदिमानों की चिद्रकला, और वहीं पर मिलेगा आपको साची, साची, असोक का साची का स्टूप सबसे बड़ा है, बहुत धरम में स्टूप जो ऐसे बनाए जाता है, इसका बहुत ही महत्तो है, सबसे बड़ा स्टूप कहां का है, साची, रा मिल गया बीदी साची के पास मिलेगा बीदी साची, ये तीनों के तीनों सहर आपको एक ही जगा लमसम मिलेंगे